आप सभी को जय श्री कृष्णा, राधे राधे। तो आज सुनाते हैं लड्डू गोपाल की एक बहुत ही दर्द भरी sachi ghatna. तो ये घटना मेरे साथ शेयर की है मेरी फ्रेंड जबलपुर से है, तो उसके पड़ोस में ये घटना हो हुई है, तो उसने मेरे से शेयर की है क्योंकि उसको पता है कि मैं आ, मतलब मुझे ऐसी घटनाएं चाहिए जो रियल हों। तो उसने मेरे से बात की और फिर वो उसने ये घटना बताई जो कि laddu gopal की बहुत ही दर्द भरी घटना है कि कैसे उनके साथ ये हुआ, उनके मतलब उसके पड़ोस में। तो उसने कहा कि आ, मेरे पड़ोस में एक बुजुर्ग दंपति रहते हैं, तो उनकी एक बहू भी है, मतलब एक बेटा है और बहू भी है। तो जो वो आंटी हैं वो बहुत पूजा पाठ करती हैं, laddu gopal को बहुत मानती हैं। तो उसके घर, उनके घर पे इसका आना जाना है। तो उन्होंने एक बार इससे मतलब मेरी फ्रेंड से, प्रीति से, वो अपनी घटना मतलब अपनी आप बीती सुनाई कि कैसे उनके घर laddu gopal आए और कैसी कृपा हुई उनके साथ, और फिर कृपा होने के बाद फिर ये जो दुर्घटना हुई उनके साथ, ये दर्द भरा जो हादसा हुआ तो वो कैसे हुआ और फिर उस परेशानी से वो कैसे निकली, ये सारी बात उसने बताई। तो फिर उसने मेरे से शेयर की, तो आपको सुनाते हैं। तो प्रीति कहती है कि मैं एक दिन अपनी फ्रेंड, अपनी आंटी के यहाँ गई थी जो मेरे पड़ोस में है। तो वो एक दिन बैठी हुई थी, तो जैसे ही मैं गई तो मुझे बुलाई कि आओ प्रीति आओ प्रीति। मैं जाती ही रहती हूँ उनके यहाँ, कभी भी कुछ भी मतलब ऐसे बनाई तो मैं उनको देने के लिए हमेशा जाती रहती हूँ, क्योंकि उनकी जो बहू है वो जॉब करती है और अंकल आंटी दोपहर में अकेले ही रहते थे। तो मुझे अच्छा लगता है उनके साथ बैठना, क्योंकि वो पूजा पाठ कभी भी उनके पास बैठो तो हमेशा धार्मिक बातें बताती रहती हैं, भगवान से जुड़ी ही हुई ही बातें बताती हैं। तो मुझे ये सब चीज़ें ना बहुत अच्छी लगती हैं, क्योंकि मैं भी अपने घर में laddu gopal रखी हुई हूँ और आंटी भी, तो हम लोगों के विचार बहुत मिलते जुलते हैं, तो मुझे उनके पास बैठना बहुत अच्छा लगता है। तो मैं एक बार गई हुई थी, तो ऐसी बातों बातों में मैंने पूछा कि आंटी जी आप ये laddu gopal कहाँ से लाई हैं, बहुत प्यारी छवि है। तो उन्होंने बताया कि बेटा ये लड्डू जो गोपाल जो हैं, नहीं, इनको मैं वृंदावन से लेके आई हूँ, लेकिन इनके पीछे भी बहुत बड़ी कहानी है। तो फिर उन्होंने, उसने पूछा कि क्या है आंटी जी, फिर एक उत्सुकता होती है ना जानने की कि क्या ऐसा हुआ होगा। तो उन्होंने कहा कि ये जो laddu gopal हैं ये बहुत पहले के हैं, जब मेरी शादी हुई थी उसके कुछ साल तक मेरे कुछ बच्चे नहीं थे, मतलब कोई संतान नहीं थी, और उनका आंटी का सिर्फ एक ही बेटा है। तो जब मेरे कोई संतान नहीं हो रही थी तो आ, मेरे जो फैमिली में है, मतलब चाची आची जो लगती हैं, उन्होंने बोला कि ऐसा करो कि तुम वृंदावन हो आओ और वृंदावन से laddu gopal ले आओ। हो सकता है, कहते हैं कि वहाँ पे जाके laddu gopal लेके आओ तो हो सकता है गोदी भर जाए तुम्हारी। तो उनको ये बात बहुत अच्छी लगी। फिर उन्होंने अंकल जी से बोला, तो मतलब अपने हस्बैंड से बोला, तो वो भी तैयार हो गए जाने के लिए। फिर वो गई और laddu gopal ली, laddu gopal को बांके बिहारी में दर्शन कराई और फिर लेके आई। और फिर laddu gopal की कृपा से उनको एक बच्चा हो गया, बेटा, जिनकी की अब बहू भी आ गई है, बहुत टाइम पहले की ये बात है। तो बताएं कि ये ऐसे आए थे laddu gopal. और laddu gopal मेरे बहुत, मतलब मैं इनको मेरे बेटा होने से पहले से ही इनको मैं अपना बेटा ही मानती हूँ और बहुत श्रद्धा है इनके प्रति। और मुझे ऐसा लगता है कि जैसे ये भी मुझे अपनी माँ मानते हों, मतलब उनसे बातें करना, उनको हर चीज़ वो करना, तो एक मुझे बच्चे जैसे उनके अंदर से वो आती है। उनको देख के ना ऐसा लगता है कि जैसे ये मेरा बच्चा हो, मेरा ये बेटा हो, ऐसे करके। तो ऐसे बता रही थी, तो फिर बताते बताते उनकी आंखों में आंसू आ गए। मैंने मैंने कहा कि आंटी क्या हुआ, आप रो क्यों रही हो? तो बोले बेटा ये तो आ, मेरा बेटा है ही, लेकिन ये तो आ, मतलब वापस आया है, ये था मेरे पास लेकिन कैसे ये कहाँ चला गया था मुझे पता ही नहीं। तो उसने, उसके मन में और उत्सुकता हुई कि ऐसा क्या हुआ था। बोले कि बेटा ये एक बार गुम भी चुका है, लेकिन फिर इसकी कृपा ऐसी थी कि मेरा लगाव ऐसा था, क्या भगवान की मर्जी जाने कि क्या है हम दोनों के बीच में कनेक्शन, कि ये वापस आ गया। तो उसने पूछा प्रीति ने कि आंटी ये वापस कैसे आए, ये तो बताइए। आगे उसके मन में भी उत्सुकता बढ़ती जा रही थी कि बताएं कि आखिर हुआ क्या था। तो उन्होंने बता बताया कि बेटा एक बार क्या हुआ कि दिवाली का टाइम था और दिवाली में तो हर घर में साफ़ सफाई होती ही है। तो उसने कहा हाँ आंटी ये बात तो है। तो बोले कि वहीं पे जो पेपर आते हैं सुबह के, तो जहाँ पे मंदिर है मेरा उसी के नीचे एक खंड बना हुआ है साइड में, तो वहीं पे हम लोग पेपर रखते जाते हैं और जब बहुत ज़्यादा पेपर हो जाते हैं तो फिर कबाड़ी वाले को दे देते हैं। तो बोली अच्छा। तो बोले कि ये तो बताइए कि ये गुमे कैसे थे? बोले वही बता रही हूँ, सुनो तो तुम। तो वो बताती जा रही थी और मुझे भी जानने में बड़ी उत्सुकता हो रही थी जब प्रीति ने मुझसे ऐसी बातें मतलब ये कहानी बताई। तो बोली फिर गुमे कैसे? तो बोली रुको मैं बताती हूँ। तो बोले कि जब मैं पेपर दे रही थी तो पेपर पेपर तो आधे में मतलब मैंने और एक्स्ट्रा सामान निकाला और मेरे जो हस्बैंड है वो पेपर दे रहे थे और मैं घर के वो साल भर में इतना सामान हो जाता है दिवाली तक आते आते कि एक्स्ट्रा सामान बहुत सारे कबाड़ियों को देना ही पड़ता है। बोली कि उस दिन बहुत साफ़ सफाई चल ही रही थी दिवाली की और laddu gopal का जो मंदिर था वो साइड में ही था। तो कैसे क्या हुआ समझ में ही नहीं आया, क्योंकि मंदिर के ऊपर भी बहुत सारा सामान रखा था तो वो सब खाली कर रहे थे।
और laddu gopal का ध्यान ही नहीं गया। और कैसे क्या हुआ किसी को भी कुछ भी खबर नहीं है। और laddu gopal फिसल गए, धक्का लगा, कैसे क्या हुआ समझ में नहीं आया और पेपर के बीच में वो चले गए। और पेपर के बीच में जब चले गए और साथ में वो पेपर वाले को तो हमने पेपर दे दिया, कबाड़ जितना भी सामान था सब सब दे दिए। अब वो laddu gopal का ध्यान कब आता है कि जब सब साफ़ सफाई हो जाती है और जब मैं साफ़ सफाई करके नहा धो के और फिर आती हूँ कि चलो इतनी देर से बैठा है मेरा लड्डू, चलो उसको कुछ खाना वाना खिला दें, मतलब भोजन करा, भोजन प्रसादी करा दें। तो जब मैं देखती हूँ कि मंदिर में लड्डू नहीं है तो मेरे तो बिल्कुल ऐसा लगता है कि जैसे मेरी जान निकल गई हो। मैं पूछती हूँ अपने बेटे से, अपने हस्बैंड से कि मंदिर के लड्डू जी कहाँ गए, कौन कहीं रखा है क्या? तो किसी ने बोला कि नहीं, हमने तो अभी नहाया ही नहीं, तो हम रखेंगे कहाँ से, तो यहीं बैठे थे। अब तो सब ऐसे ढूँढने लगते हैं पूरे घर में, और जब लड्डू हों तब तो मिले ना। अब सब लोग कहते हैं कि ऐसा ना हो कि सामान दिए हैं तो सामान के साथ ही चले गए हों। अब सामान, अब सब कहते हैं कि सामान तो सिर्फ कबाड़ी वाले को ही दिए हैं और जो पेपर लिया है वही सब सामान ले गया है। अब कैसे पता करें कि ये कबाड़ी, क्योंकि कबाड़ी वाले का कौन पता रखता है कि ये कहाँ से आया क्या है, हमको तो सामान देने से मतलब होता है। तो वो आंटी का रो रो के बुरा हाल, सबने बहुत समझाया कि बेटे ने बहुत समझाया माँ रो नहीं, पति ने बहुत समझाया कि रो मत, मिल जाएंगे मिल जाएंगे, लेकिन उनकी हालत तो ऐसे होने लगी कि जैसे एक बच्चे की कुछ होने में एक माँ की होती है, वही हाल उनके थे। वो रो रो के इतना वो कर रही थी कि मैंने सामान क्यों दिया और जब मैं सामान दे रहे थे तो मैंने ध्यान क्यों नहीं दिया कि यहीं पे laddu gopal है। तो और ऐसे कह कह के बहुत ज़्यादा रो रही थी। अब बेटा गया पूरे मोहल्ले में, कॉलोनी में सबसे पूछा कि ये जो कबाड़ी आता है किसी को पता है कि ये कहाँ रहता है? सबने मना कर दिया कि हमें नहीं पता ये कहाँ से आता है। एक ने भगवान की कृपा से एक ने बताया कि ये उस मोहल्ले में रहता है, एक कबाड़ी मोहल्ला है वहाँ पे रहता है, जबलपुर में एक कबाड़ी मोहल्ला करके भी है। तो उसने बताया कि यहाँ पे रहता है। अब वो जो उनका बेटा था गाड़ी उठाया और सीधे उसी कबाड़ी मोहल्ले में ढूंढने लगा। और कबाड़ी मोहल्ला कोई छोटा मोहल्ला नहीं है, बहुत बड़ा मोहल्ला है। तो अब उसका नाम भी नहीं पता कि उसका नाम कैसे, नाम से ही अगर उस मोहल्ले में जा रहे हैं तो पता कर लें। अब वो एक एक घर जाके पूछता है कि हमारी कॉलोनी में कौन आता है, मतलब अपनी कॉलोनी का नाम बताया कि इस कॉलोनी में कौन जाता है कबाड़ लेने। अब किसी ने नहीं बताया, सबका एक एक घर पूछते पूछते कि कहीं कम से कम दिख भी जाए, उसकी गाड़ी दिख जाए, कुछ भी दिख जाए तो मैं पता कर लूँ, लेकिन कहीं कोई पता नहीं चल रहा था। वहाँ पे आंटी का रो रो के बुरा हाल।
आंटी बता रही थी कि यहाँ पे घर में मेरा रो रो के बुरा हाल, मेरे हस्बैंड समझा रहे, सब समझा रहे, लेकिन ऐसा लग रहा था मुझे उस टाइम पे कि जैसे मेरे शरीर से कोई जान ही निकाल दिया हो। इतनी बुरा हाल था रो रो के। और मुझे ऐसा लग लग तो रहा था अंदर से मिल जाएगा, लेकिन वो बेचैनी कि मेरा लड्डू गया तो गया कहाँ, कैसे मिलेगा, आप कहाँ, ऐसा ना हो वो कबाड़ी कहीं और दे जाए, दे गया हो सामान, क्या पता कहाँ होगा, परेशान होगा मेरा लड्डू, ऐसे करके बहुत रो रही थी। इतने में वो जो उनका बेटा था वो उस मोहल्ले में अब निराश होके वो भी गाड़ी में आके बैठने लग, वापस आने लगा कि अब जा तो अब क्या करूँ, पूरे मोहल्ले में ढूंढ डाला लेकिन उस कबाड़ी का कोई पता ही नहीं चल रहा है कि वो गया तो गया कहाँ, कहाँ विलुप्त हो गया। उसको भी गुस्सा आ रही थी कि हम लोगों ने ध्यान क्यों नहीं दिया। और है तो जैसे ही वो गाड़ी में बैठ के आधे रास्ते तक पहुंचता है कि उसको सामने से वो कबाड़ी आता हुआ अपना दिखता है। और अब कैसे दिखता है आते हुए कि उसकी जो वो ठेली टाइप की होती है ना जिसमें वो कबाड़ रखते हैं, वो पूरी खाली हुई थी। लेकिन जैसे ही उसको देखा तो उसको थोड़ी सी राहत तो मिली बेटे को कि चलो कम से कम पूछ तो लूँगी लूँगा, सामान नहीं है तो कोई नहीं। तो उसने उसने पूछा कि तुम्हारा सामान कहाँ गया जो अभी तुम लेके आए हो मेरे घर से? तो उसने बोला कि साहब मैंने तो बेच दिया। तो उसने पूछा कि कहाँ बेचे हो? तो फिर उसने बताया कि उस जगह में बेचा हूँ। तो उसने बोला, फिर वो जो बेटा था वो उस कबाड़ी वाले को बिठाला और ले गया जहाँ पे उसने सामान बेचा हुआ था। और जब वो उस जगह पे पहुँचते हैं तो उसको देख के ही उसकी हालत ख़राब हो जाती है, क्योंकि वो जो सामान था वो ट्रक में, वो जो कचरा होता है ना कबाड़, वो ट्रक में पैक होके वो जा चुका था। अब वहाँ पे उसके बेटे की भी हालत ख़राब कि अब मैं माँ से जाके क्या बोलूँगा। अब वो निराश होके घर आ जाता है और सबके मन में यही होता है कि अब laddu gopal गुम गए, अब तो मिलने वाले नहीं हैं। अब माँ का मतलब वो आंटी का तो रो रो के बुरा हाल होता ही है ना, उस दिन किसी ने खाना खाया ना कुछ खाया। और अंकल और वो जो बेटा थे वो तो कैसे भी करके खाए होंगे, क्या है पता नहीं, लेकिन आंटी का तो बुरा हाल ही था। उन्होंने कहा कि मुझे नहीं पता कि बच्चे ने, हस्बैंड ने क्या खाया क्या नहीं खाया, मैं तो रो रो के मेरा बुरा हाल, और मैंने तो पूछो मत कि क्या हो रहा था उस टाइम पे। अब सबके मन में यही था कि laddu gopal नहीं मिलने वाले, और ऐसे करते हुए रात हो जाती है। रात में वो रोते रोते मतलब पूरा दिन उनका जो चिंतन था, उनका जो मन था, वो laddu gopal में ही लगा रहता है। परेशान रहती हैं कि मेरा लड्डू कहाँ गया होगा, कहाँ दबा होगा, कैसे, क्योंकि उनका जो laddu gopal के साथ प्यार था ना, वो एक मूर्ति बस नहीं था, उनका जो प्यार था एक माँ और बेटे का था, बहुत प्यार था, बहुत प्यारा रिश्ता था उनका। मतलब सब चीज़ बात करना, कोई परेशानी है उनसे शेयर करना, और उनको ऐसा लगता कि जैसे मैं इससे बता रही हूँ ना, और ये भी बड़े गौर से मेरे से सुन, मेरी बातों को सुन रहा है और मेरी हर समस्या का समाधान इसके पास है। इतना अटूट प्रेम था और इतना विश्वास था। फिर वो ऐसे रोते रोते वो सो जाती हैं, उनको कोई सुध नहीं। और जब सो जाती हैं तो आधी रात में उनको ऐसा लगता है कि जैसे उनका लाल, उनका laddu gopal उनसे कह रहा है कि माँ मेरा दम घुट रहा है, माँ मैं बहुत सांस नहीं ले ले पा रहा हूँ, माँ मैं इधर हूँ। अब वो एकदम से उठ जाती हैं और आंटी वो बताती हैं कि मुझे ऐसा लगता है कि जैसे मेरा लाल, मेरा laddu gopal मुझे जैसे बुला रहा हो। अब ये तो था कि वो पेपर के बीच में ही गए हैं, कबाड़ी के पास ही है, लेकिन वो ट्रक कहाँ गया, वो उसको कैसे ढूंढे। अब वो सो अब वो जब सुबह होती है सबसे बताती हैं कि लड्डू मेरा बहुत परेशानी में है और कहीं दबा हुआ है किसी पेपर वेपर के बीच में, वो सांस भी नहीं ले पा रहा है। अब उनका तो रो रो के समझो कि ऐसा बुरा हाल होता है कि बहुत ज़्यादा। अब वो प्रीति भी जो सुन रही थी, प्रीति कहती है कि मैं वो जब बता रही थी ना तो वो आंटी जितना रो रही थी उतना ही मैं रो रही थी, और अंकल बैठे हुए थे वो सब देख रहे थे, उनकी आंखों में भी आंसू भरे थे। फिर मैंने उनसे पूछा कि आंटी फिर laddu gopal आए कैसे आपके पास, फिर मिले कैसे? तो उन्होंने कहा कि ये तो बस उन्हीं की कृपा है और हम दोनों का ये जो प्यार है इसकी वजह से वो आए मेरे पास। तो प्रीति पूछी कि फिर कैसे आए, तो वो कहती है कि ये जो <clears throat> laddu gopal है, जो वो ट्रक है वो चला गया था, वो कचड़े वाली जो फैक्ट्री होती है ना वहाँ चला गया था। और कचड़े से वो जब लड्डू कचड़े को निकाल निकाला जा रहा था, मतलब ये सब सामान को, ये पेपर एपर सब जो कबाड़ी जहाँ बेच देते हैं, जब निकाला जा रहा था तो एक बहुत ही अच्छे सज्जन को जाते हैं और वो अपने घर ले आते हैं। और उनका एक छोटा सा वो था, छोटी सी दुकान सी होती है ना, टपरा टाइप की, जिसमें पान वान वो लोग रखते हैं, तो उनका इसी का धंधा था, वो पान पान सुपारी ऐसे बेचते थे। तो वो एक बार क्या हुआ कि मेरे बेटे का जन्मदिन था, तो हम लोग गए हुए थे, एक होटल गए हुए थे, बहुत दिन हो गए थे, मतलब महीने दो महीने हो गए थे। उस टाइम पे तो मेरी खैर हालत ही नहीं थी ना कहीं आने की ना जाने की, लेकिन जब कुछ टाइम हो गया, जन्मदिन आया बेटे का, तो सबने बोला कि माँ अब बहुत हो गया, अब चलो, अब इतना, अब बेटे का अब जन्मदिन भी था तो मना भी नहीं कर सकते थे, हर बात में अपना रोना धोना ही तो वो सही नहीं रहता ना। तो उसने बताया, आंटी ने बताया प्रीति से कि ऐसे करके सबने, पति ने भी बोला कि चलो कोई नहीं, अब बेटे का जन्मदिन मना लेते हैं। तो वो होटल गए हुए थे। तो होटल में जब वो खाना आना खा के जब बाहर आए तो बाहर सामने एक टपरा था, वही टपरा जिसमें लड्डू गो, जिसने laddu gopal को लाया हुआ था। तो ऐसे ही वो पान खा रहे थे, उनके हस्बैंड पान खाते थे और जब पान खा रहे थे तो सब वहीं खड़े थे, बेटा भी और वो भी। तो जो आंटी हैं वो कहती हैं कि मेरी नज़र एकदम से उस कॉर्नर में पड़ी जहाँ उनका मंदिर रखा हुआ था। उस मंदिर में जब मैं देखती हूँ तो मुझे मेरा लड्डू मेरा laddu gopal दिखता है। तो मैंने उनसे एकदम से, फिर मुझे लगा कि हो सकता है उनके भी हो और ये मेरी आँखों का भ्रम हो, क्योंकि मेरा लड्डू यहाँ कैसे आ सकता है, वो तो पता नहीं कहाँ है और हो सकता है इनने भी वैसे ही लाए हो। लेकिन कोई भी चाहे जैसे इंसान होते हैं ना, सबकी शकल अलग होती है, छवि अलग होती है। वैसे ही आप laddu gopal को भी देख लीजिए, इतने laddu gopal की प्रतिमा है, मूर्तियाँ हैं, लेकिन सबके फेस अलग होते हैं। आप कभी गौर करिएगा, सबके फेस अलग होते हैं। ये भगवान का ही चमत्कार ही समझिए। तो उनका जो वो देख के तो समझ गई कि ये मेरा लाल ही लग रहा है, मेरा laddu gopal ही लग रहा है। लेकिन एक बार पूछती हैं कि भैया आपसे एक बात, तो वो पान वाले भैया, दुकान वाले भैया कहते हैं कि हाँ मैडम जी पूछिए ना, क्या बात है। तो वो पूछती हैं कि आप अगर बुरा ना माने तो आप मेरे से ये बताएंगे कि आपके laddu gopal कहाँ से आए, आपने कहाँ से लाया इनको। तो वो कहते हैं अरे मैडम जी ये तो चमत्कारी laddu gopal हैं, ये तो उनकी कृपा है कि वो मेरे पास आ गए। बोले कैसे? अब उनके अंदर और वो बढ़ती जा रहा है, अब वो समझ गई कि हो ना हो ये मेरे। तो उन्होंने पूछा कि आपके पास कैसे आए भैया ये? तो उन्होंने बताया कि एक कबाड़ी वाला ट्रक था जिससे कि सामान खाली हो रहा था और मैं वहीं पे खड़ा हुआ था, उसी ट्रक के पास एक दुकान थी, तो वहीं पे मैं न्यूज़पेपर पढ़ रहा था खड़े होके। और जब वो न्यूज़पेपर खाली हो रहे थे, निकल रहे थे, तो ये मुझे laddu gopal वहीं पे पड़े हुए एकदम से गिरते हुए मिले। मतलब मैंने देखा उनको कि ये पेपर के बीच से गिरे हैं। अब मैं भी भगवान को तो मानता हूँ, मैं भी हिंदू हूँ, तो मैंने उठा लिया और जब मेरे ही मिले, मुझे ही मिले, तो फिर मैंने अपने दुकान में भी इनको ले आया कि चलो आप मेरे साथ रहना। तो मैडम जी ऐसे मिले हैं और इनको कोई मैं ख़रीद के नहीं लाया हूँ। क्यों, क्या हुआ बताइए आप। तो वो रोते हुए बोली कि भैया अगर आप बुरा ना माने तो आप जितने पैसे मेरे से कहेंगे मैं आपको दे दूँगी, लेकिन आप मेरे ये laddu gopal दे दो। तो उन्होंने बोला क्यों? तो बोले कि आपके कैसे? तो फिर उन्होंने अपनी पूरी कहानी बताई, रो रो के बताई। बोले कि दो महीना हो गए। फिर उनके हस्बैंड भी बोले कि भैया इनको देख के इनकी जान में जान आई है, पूछो मत, ऐसा घर का माहौल हो गया था। इनके तो आँखों से आंसू आज भी देख रहे हो, आज भी इनके आँखों से आंसू नहीं, और ये जो आँखों में चमक दिख रही है ये इनको देख के आ गई, नहीं तो इनके तो रो रो के बुरा हाल है।
तो फिर वो बोलती हैं, प्रार्थना करती हैं, हाथ जोड़ के खड़ी रहती हैं कि आप मुझे ये मेरे laddu gopal दे दो, ये कोई पीतल की मूर्ति मत समझना इनको, ये इनको मैं अपने बेटे के जैसे मानती हूँ, ऐसा मानती हूँ कि ये मेरा छोटा बेटा है। तो वो भी ऐसे हाथ जोड़ के कहते हैं कि भाभी जी, मैडम जी, आप हाथ मत जोड़िए और अगर आपके हैं तो आप इनको ले लो, पर हाथ मत जोड़ो। इनको जितनी दिन तक मेरे से सेवा लेनी थी वो ले लिए, अब आपके हैं, ये लीजिए आपके laddu gopal. तो प्रीति बताई कि ऐसे बताते बताते वहाँ पे हम सब ऐसे रो रो के बेहाल हो गए जब वो आंटी अपनी बात बता रही थी और फिर उनके हाथ जोड़े कि प्रभु जिससे जितनी कृपा और अगर प्रेम है, हमारा रिश्ता अटूट है तो वो कहीं भी चले जाएं, वो अपने रिश्ते में ज़रूर आ जाते हैं, अपने घर ज़रूर आते हैं, क्योंकि ये भी उनका घर ही हो जाता है, उन्हीं का घर हो जाता है। तो ऐसे रिश्ता है हमारी आंटी का और उनके laddu gopal का। तो ऐसा होता है संबंध एक भक्त और भगवान का। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो please like share and subscribe करिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ, जब तक अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए। Thank you so much full watch करने के लिए। राधे राधे।